भारत का उत्तर प्रदेश राज्य कई महान हस्तियों को बनाने का साक्षी रहा है कवीत और लेखकों के साथ ही इस अवद प्रांत ने कई वीर पुत्रों को भी जनम दिया जिन्होंने देश की सेवा में अपना सरवश्य निझावर कर दिया गणेश शंकर विद्यार्थी, रामप्रसाद बिस्मिल, आसिफ अली आदी न जाने कितने स्वतंतरता सिनानियों ने देश के लिए अपना तन मन सब समर्पित कर दिया इनी महान सतंतरता सिनानियों में एक नाम आता है चंद्रशेखर आजाद जिनके नाम से कानपूर में स्थित चंद्रशेखर आजाद क्रिशी एवं प्रध्योगे की विश्य विद्याले क्रिशी के विकास में अपनी महत्वपूर भूमी का अदा करता आ रहा है उन्नीसवी शदाबदी में देश में भीशर सूखे वे अकाल से निपटने के लिए ब्रिटिश सरकार द्वारा फेहमाईन कमिशन की स्थापना की गई थी वर्ष 1892 में प्रतम क्रिशी विग्यानी के रूप में नियुक्त एगरिकल्चर केमेस द्वारा देश के विभिन हिस्सों की जलवाईू वे मिट्टी का परिशन किया गया सरकार द्वारा ये आशंकर व्यक्त की गई कि क्रिशी शिक्षा वैशोत को बढ़ावा दिये बिना खात्यान समस्या का समाधान होना असंबव है इस समस्या से निपटने के लिए बिटिश सरकार द्वारा क्रिशी शिक्षा वैशोत को बढ़ावा देने के उद्देश से वर्ष 1906 में पुणे, साबोर, कोयमबटूर, नाकपूर, कानपूर वा लायलपूर में गवर्नमेंट एगरिकल्चर स्कूल्स की स्थापना की लायलपूर पाकिस्तान के हिस्से में चला गया सीमान्त वैलगू किसानों के लिए फार्मिंग सिस्टम मॉडल भी विक्सित किये जा रहे हैं आई एफस एक्रिप आई एफस योजना के तहत आई सियार की मदद से हम एक इंटिग्रेटिड फार्मिंग सिस्टम मॉडल डेवलप कर रहे हैं और माडल एस्टेबलिश करने से पहले जो हम इस जोन के किसान हैं उनका सर्वेच्षण किया हमने और सर्वेच्षण के उपरांत जो किसानों के हां उपलब्द संसादल हैं और उनकी और शक्ताओं को ध्यान में रखते हुए हमने इनीशली जो है तीन कंपोनेंट इस माडल में इंटिग्रेट किये हैं पहला है क्राप प्रदेशन दूसरा है एनिमल और तीसरा हार्टी कल्चर बेसिकली यह माडल डेवलप करने का हमारा उद्देश यह है कि जो आज का सिनेरियो यह है कि आज लगबग प्रदेश मे जो है 90 प्रदेशन जो है इस माल और मार्जिनल कटेग्रील है जिसके पास जमीन एक हेक्टेर से कम है या एक हेक्टेर से दो हेक्टेर के बीच है तो सवाल यह है कि इन किसानों का भरन फोर्सल कैसे किया जाए तो इन सारे जो कंपोनेंट हैं उनको एक जगह पर इंटिग् किसान कैसे अधिक से अधिक आमदनी ले सके ये उद्देश है और इसी उद्देश को पूर्ति करने के लिए ये 2010-2011 में ये माडल स्टब्लिश किया गया विभाग के अंतर्गत स्थित मौसम वेजशाला से मौसम समंदी आंकड़े प्राप्त कर किसानों को मौसम पूर्वा नुमान विक्रिशी परामर्श सेवाएं उपलब्द कराई जाती हैं मौसम वेजशाला 1969 में ग्रशी विष्व विद्याला कानपूर के अंतरगत इस्थाफित की गई इस मौसम वेजशाला के अंतरगत हम पिछले 24 गंटे का अधिक्तम तापक्रम नियुमतम तापक्रम विंड और विंड का डारेक्शन उसकी बिलासिटी तथा रेंस जो है वो सेल्फ रिकार्डिंग रेंगाज के माध्यम से आडिनेरी रेंगाज के माध्यम से तथा इस छेत्र में एवापोरेशन कितना हो रहा है पानी का इस इसकी रिकार्डिंग करते हैं इस छेत्र में वर्षा होगी या नहीं होगी उसके बारे में जानकारी देते हैं क्या ताप जो वेदर रहने वाला है उसमें किसान अपनी खेती पर क्या प्रबंधन करे। Department of Horticulture के अंतरगत विभिन प्रकार के फल वह फूलों पर शोद कारे संपन किया जाता है। Department of Animal Husbandry and Dairy में शिक्षण कारे के साथ साथ दुग्द शाला में उन्नत किस्म की गायों वे भैसों का शोद कारे हेतु रख रखाव किया जा रहा है। पशुओं को संतुलित आहार वे हरे चारे की पर्यावत मात्रा दे कर दुग्द उत्पादन बढ़ाने का कारे किया जाता है। कुकुच्शाला इकाई में विभिन प्रजातियां जैसे वाइट लेख हॉन, रेड कॉनिश, प्लाइमत रॉक, अशीब एवं कड़कनात के मुर्गेवे मुर्गियों का रख रखाव किया जा रहा है। अंडो से चूजे पैदा करने वाली हैश्री भी स्थापित की गई है। हमारे जो पाच अरियाज हैं उसमें सबसे पहला हमारा जो काम है वो टीकिंग है हमारे ब्स्थी, एम्स्थी, प्छी और पीडियाफ स्टुडेंट्स हमारे इस साल 2014 में आए हैं। हमारे जो फूड और डूटिशन डिपार्टमेंट है उसकी जो मेथालोजी है उसमें हम लड़कियों को मेथोड ऑफ कुकिंग, फूड को कैसे सेफ रखना चाहिए। इस महाविद्याले के अंतरगत उत्तर प्रतेश सरकार द्वारा दो परियोजनाय चलाई जा रही है। फूड शिकरिटी एवं फूड फूड परिफिकेशन। हमारे एक नर्सरी चलती है छोटे बच्चों की जिस पर हमारे जो योजी के और पीजी के स्टूडेंट्स होते हैं वो उनके अप्जर्बेशन मेथर्स करते हैं जिसने की उनका कैसे विठास होता है इसको देखते हैं। हमारे जो फैमिली रिस्वर्स मनेजमेंट डिपार्टमेंट ने उसमें हम इंटीर डेकुरेशन घर कोई कैसे अच्छा बनाए जाए है एचाईजी एलाईजी एपाईजी लेविल पर किस तरीके से लियाओट करना यह हम बच्चों को बताते हैं। अब तक इस संकाय से 40 किताबे तथा 400 शोध पत्रत प्रखाशित किये जा चुके हैं। संकाय द्वारा महिलाओं के सशक्ति करन के लिए इस वर्ष दो नैशनल कॉर्परेंज का आयोजन किया गया। तिलहन अनुबाग द्वारा, राई, अलसी, मूंफली, तिल वे सोया बीन की लगबग 81-99 शील प्रजातियां विक्सित की जा चुकी हैं। हमारे एक प्रजाती वर्णा बहुत हिप्र जाति य है जो पूरभे देश और विदेश के लिए संस्तुद्ध प्रजाती है, यह उत्पाद़न की दृस्ति से बहुत ही परजाती है इस परजाती ने एक सो तीस से एक सो पैंदिस दिन में पकर के 28 से ले करके 30 कुंटल उत्पाधन देश के लिए कीर्टीमान रखा है जमाव के समय में तापकर्म सामाने ते देखने में आता है कि सितंबर मा के अंतिप सब्ता में 37-38 दिगरी तापकर्म रहता आता उसके लिए भी आज हमारे पास परजाती है और यह देश की पहली परजाती इसका नाम है उर्वसी यह भी हमारे विश्विट डाले कांदपुर से 1999 में मिक्सित की गई है हमारे पास पीली सरसों की नई परजाती है जो पूरे देश के लिए संस्तुत है उसका नाम है पिता जाती भी कीड़े और विवारी के प्रती और ओधी प्रजाती हैं। शागभाजी अनुसंधान की स्थापना वर्ष 1954 में की गई थी। यहां पर विभिन्य शागभाजी फसलों जैसे मटर, टमाटर, मिर्च वे मसाला फसलों की लगभग 57 प्रजादियां वे 72 क्रिशी तक्नीकियों का विकास किया जा जुका है। प्रेसेट एरिया यह कभार कारती है, इतनी अच्छी इसके परफार्मेंस है। 60 के दशक में जब देश में खाद्यान की समस्या थी। तथा विदेशों से लाल गेहूं का आयात किया जाता था। उस वक्त विश्विद्याले के वेग्यानिकों ने गेहूं की उन्नत प्रजातियां विक्सित कर हरित क्रांती में एहम भूमिका निभाई। विश्विद्याले प्रेस की स्थापना 1987 में की गई थी। इसका जो सिच्छड सोध और प्रसार से संबंदित जो भी साहित होता है। वो भी स्विद्याले प्रेस से चापा जाता है। और किसानों के लिए भी जो कर्शी साहित जायर किया जाता है। वो भी इसी प्रेस से ही तैयर किया जाता है। Under Dynamic Leadership by WISE Chancellor Professor Munna Singh Di, Dean Student Welfare Office has initiated several programs for students. During this period, we have taken several good steps to improvement the overall performance of the student and one major step, the insurance of all student was covered and whenever they were found trouble, we have helped them and rushed them immediately in hospital. Apart from this, hard year sport, special care was taken and entire stadium, sports stadium was re-innovated and hostels was given a new sale, Jali installation was done so that they may not be victim of the mosquitoes etc. छात्रों के शारीरीक विकास के लिए खेलकूत की सारी सुधाएं उपलब्ध हैं, तथा प्रतिवर्ष स्पोर्ट्स मीट का आयोजन किया जाता है। प्रतान विस्वदैले के वातावनों को कूड़े करकट जद्दगी से दूर किया गया है। स्वच्छ CSA, स्वच्छ CSA का नारा दिया गया है। विद्यार्ति यह पाकर बड़े खुस हैं। वो जलगिनेद विमारियों से दूर हो गये हैं। और अपने पठन पार्टन पर बड़ा ध्यान दे रहे हैं। इसी कारों से हमारे लगभग 50 विद्यार्ति आईसीयार ध्यारफ में सेलेक्ट हुए थे। हमें कहते हुए बड़ा गर्व लग रहा है। यह संख्या देश में नंबर में। विश्य विद्याले की कारेकुशल्ता में वृद्धी लाने के उद्देश से कुलपती प्रफेसर मुन्ना सिंग द्वारा लगातार विश्य विद्याले के विभिन्य विभागों व प्रक्षेत्रों का निरीक्षण किया जा रहा है। तथा महतुपूर्ण बैठके कर समस्याओं का त्वरिश समधान किया जा रहा है। तीन परजातियां वर्ष 2015 में इस देश को दूँगा। मुझे गर्व है। मुझे गर्व है। हमें गर्व हैं ज्यस्य के चात रहे हैं और श्यस्य ने प्रेट्फॉम दिया कि अपने केईर की उन्चेश को छू सकें। और किसान इतने कुछ कर सकें। मुझे गर्व है। हर स्टुडेंट की जितनी चोटी सी चोटी की समस्या है वह हमारे विश्य विश्य साब ने उसको सॉल्व किया। मुझे गर्व है। with my friends I have spent my last one and a half years of my life in this college and hope and I hope the upcoming years will be most successful and bright for me best for us incredible CSA all I want to say is this here one can get a better environment for their studies we are proud to be a part of which a girl with the path to working with the center of thezingol and each other with the power we are proud in this place we feel the same in CHR Os I am proud 13 Church for home science हेपेगुरिकुरे मुझे कर्व है मैं अपने चात्व जात्रां सब इछा करता हूँ कि वह अपने हुनर का बेलतर इस्ते है रहा हुआँ स्वोहन की प्रगत, समाज की प्रगत, प्रदेश की प्रगत देश की प्रगत जेटू सस्ते टिकाव और मिंटिनेस प्री करणों का याति करण करें मुझे गर्व है इस एदिहासिक विश्वित्याले का हिस्था बन कर आओ हम सभी मिलकर कृशी के विकास में अपना योगदान दे इस एदिए गर्व है